सच या झूठ की ईंटें आप कौन सी लेंगे? ब्रिक्स मेड ऑफ लाई और truth, which one will you take? Good morning. तो एक बार जो है ईवल स्पिरिट्स की जो है लड़ाई हुई गॉड से, तो उन्होंने कहा कि आप जो है हमें बहुत ही खराब तरीके से ट्रीट करते हो। तो जो बुरी आत्माएं, उन्होंने कहा कि आप बहुत बुरी तरह से हमें ट्रीट करते हो। जो अच्छी आत्माएं हैं वो इतने सुंदर महलों में रहती हैं और हम सब जो है यहाँ ये फटे हाल में रह रहे हैं, तो ये इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन क्यों है? तो गॉड ने कहा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने तो सबको बराबर ही चीज़ें दी हैं, आप अपने एक्शन से इस हाल में हो। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये बात आपकी, ये बात झूठी है, आप डिस्क्रिमिनेशन करते हो। तो गॉड ने कहा चलो ठीक है, एक काम करते हैं कि आप दोनों की जो दोनों की सिटीज़ हैं, जो अच्छी आत्माओं की सिटी है, जो बुरी आत्माओं की सिटी है, इसमें जितने भी घर बने हुए हैं ना, मैं उन सबको गिरा देता हूँ, ठीक है, उन सबको गायब कर देता हूँ और आप शुरू से बनाओ, ठीक है, आप शुरू से बनाओ और जैसा आप चाहो आप वैसी अपनी सिटीज बना सकते हो। उन्होंने कहा कि ठीक है, इसको बनाने के लिए मैं आपको ईंटें दूंगा, तो आपके पास दो चॉइसेस हैं। तो एक तो झूठ से ईंटें बनेंगी और एक सच से ईंटें बनेंगी। तो जब भी कोई आदमी पृथ्वी पे झूठ बोलेगा तो इमीडिएटली एक ईंट मिल सकती है आपको, जब कोई सच बोलेगा तो एक ईंट मिल सकती है। अब आपको चूज करना है, ठीक है ना, ईंटें उतनी स्ट्रेंथ की होंगी तो उसमें कोई परेशानी नहीं है। तो जो बुरी आत्माओं थी उन्होंने सोचा कि पृथ्वी पे लोग झूठ ज्यादा बोलते हैं तो हमें ज्यादा से ज्यादा ईंटें मिलेंगी अगर हम झूठ की ईंटें चुनेंगे। तो उन्होंने कहा कि हम जो है झूठ की ईंटें हमें चाहिए, ठीक है, और अच्छी आत्माओं को आप सच की ईंटें दे दो। तो दोनों सिटीज का फिर कंस्ट्रक्शन बना होना शुरू हुआ। तो बुरी आत्माओं ने भी शुरू किया, अच्छी आत्माओं ने भी शुरू किया। और जो बुरी आत्माओं की सिटी थी वो बहुत जल्दी जल्दी बनने लगी, क्योंकि उनके पास में कंटिन्यूअसली ईंटें आ रही थी। लोग बहुत झूठ बोलते हैं तो इस वजह से ईंटें ईंटें इकट्ठी होती जा रही थी और बहुत जल्दी जो है उनका काम होना शुरू हो गया। बुरी आत्माओं का जो, जो अच्छी आत्माएं हैं उनको सच से ईंटें मिल रही थी तो वो बहुत धीरे धीरे आ रही थी, उनको बहुत टाइम लग रहा था। <laughs> तो उनकी तो सिटी बन के, बुरी आत्माओं की बन के तैयार भी हो गई और सच्ची आत्माओं की लगे हुए लगे हुए, ठीक है ना। और उनकी जो है सिटी जो है बहुत सुंदर बनी, बुरी आत्माओं की सिटी बड़ी सुंदर बनी और बहुत मैसिव, बड़ी जाइगेंटिक, बड़ी मैग्निफिसेंट, ठीक है। और अच्छी आत्माओं के तो लगे हुए हैं, वही उनकी बनी नहीं, राइट। और जो बुरी स्पिरिट्स हैं वो इविल स्पिरिट्स हैं, वो अपना एंजॉय कर रही थी घर के अंदर में, अपनी नई जो सिटी थी उसको एंजॉय कर रही थी। लेकिन सडनली ना कुछ अजीब सी चीजें होने लगी। तो उन्होंने देखा कि जो ईंटें हैं, दीवार में लगी हुई ईंटें, फाउंडेशन में लगी हुई ईंटें, बिल्डिंग के छत में लगी हुई ईंटें गायब होनी शुरू हो गई।
और जो है मकान गिरने लग गए। तो ये देख करके वो भागे एकदम से गॉड के पास, उन्होंने कहा भाई ये क्या हो रहा है, तो हमारी सिटी जो है ऐसे तो खराब हो जाएगी, ये ईंटें जो आपने दी हैं ये डिफेक्टिव हैं, गायब होने लग रही हैं। तो गॉड ने हंस के कहा अरे भाई ये जो झूठ है, जैसे ही वो झूठ पकड़े जाते हैं वैसे ही वो उनसे बनी हुई ईंटें गायब हो जा रही हैं, ठीक है ना। तो आप देख रहे हैं कि जो झूठ से बनी हुई चीजें हैं वो ज्यादा देर लास्ट नहीं करती, ठीक है। Life of a lie is short, if not today और tomorrow it will get caught, right. And, uh, कई बार क्या होता है, हम कहते हैं कि भाई सक्सेस पाने के लिए कई बार झूठ से ना हम आसानी से सक्सेस पा सकते हैं, ठीक है, और जल्दी सक्सेस पा सकते हैं, आसानी से पा सकते हैं, but, uh, in the end it will make us a failure, क्योंकि उसकी लाइफ नहीं होती, राइट, वो कभी ना कभी जरूर पकड़ा जाएगा। Those who follow the same truth move slowly but their success is permanent. तो जो लोग जो है सच्चाई का रास्ता अपनाते हैं उनका रास्ता थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, उनको सक्सेस थोड़ी धीरे मिल सकती है, बट जो भी सक्सेस मिलेगी वो परमानेंट मिलेगी। तो हम ऐसा बहुत देखते हैं कि लोग, लोग ने, लोगों ने अपने सक्सेस के लिए जो है शॉर्टकट अपनाई, ठीक है, तो हर एरिया में ये चीज देखने को मिलती है, मगर वो सक्सेस जो है ज्यादा देर चलती नहीं है, ठीक है। आप देखते हैं कई के सारे फ्रॉड्स हो रहे हैं, तो वो इसीलिए है कि हम जो है बहुत जल्दी सक्सेस पाना चाहते हैं, राइट। तो there is a quotation by Theodore Roosevelt, in long run the most unpleasant truth is a safer companion than a pleasant falsehood. तो इसका मतलब ये है कि अगर आप देखें कि इन द लॉन्ग रन तो एक जो है, अ, एक कड़वा सच जो है, ठीक है, वो एक, अ, यू नो, एक प्लेजेंट, अ, झूठ से बेटर है, क्योंकि वो आपका ज्यादा सेफर कंपेनियन है, क्योंकि वो आपके साथ रहेगा, ठीक है ना। झूठ का कुछ नहीं पता <laughs> कि वो झूठ की ईंटों की तरह से वो कब गायब हो जाए। So now for the tech tip for today. तो, अ, कई बार ऐसा होता है कि आपको, अ, मैं आपको एक बार पहले स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। तो एक प्रॉब्लम जो है वो हमारे सामने आती है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं कुछ देख रहा हूँ, तो ये देखेंगे आप कि ये वेबसाइट है और ये वेबसाइट को जो है मैं इमीडिएटली चाहता हूँ कि मैं अपने मोबाइल फ़ोन पे खोल लूँ, राइट। अब इसको मोबाइल फ़ोन पे खोलने के लिए मुझे ये इतना बड़ा, मैं इसको कैसे मैं यूआरएल को ट्रांसफर करूँ, तो उसका एक ईजी तरीका आपको बताता हूँ। तो ये देखेंगे आप कि ये गूगल क्रोम के अंदर यहाँ पर एक शेयर दिस पेज का बटन है, इसको दबाएँ और यहाँ पे इसका लिंक भी कॉपी कर सकते हैं आप। और यहाँ देखिए एक बटन है क्रिएट QR कोड, तो क्लिक करते ही देखिए QR कोड आ गया। तो कोई भी पेज का QR कोड अब आप इसको इमीडिएटली अपने फोन पे स्कैन कर सकते हैं और ये पेज आपके फोन पर खुल जाएगा, राइट। तो I hope you like the tech tip and the story for today. Please leave your comments in the YouTube. तो मेरे को आपका फीडबैक चाहिए, आपसे सुन के मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Thank you so much.